Welcome to Oliveboard. देखिए कितना जल्दी आपके लिए वीडियो लेके आ गया हूं मैं जुलाई 2020 की। जुलाई महीना ख़त्म हुआ, धड़ाधड़ आपके लिए बोल्ट ला दिया गया और धड़ाधड़ आपके लिए वीडियो आ गई है, ठीक है। तो Oliveboard BOLT आपको पता ही होगा, हमारा जो प्रोडक्ट है मंथली आपके लिए Current Affairs लाए जाते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस क्या-क्या करने वाले हैं, क्योंकि ऐसे ही हर चीज़ के पीछे नहीं लग जाना होता, जिस चीज़ को कर रहे हैं उस चीज़ के बारे में पहले पता होना चाहिए। मंथली Current Affairs है जो कि आपको SBI, IBPS, SSC, railway सब जगह काम आता है, ठीक है। तो हम इसके अंदर banking, economy, national, international, state, sports, agreements तक करने वाले हैं, ठीक है। बाकी हम नेक्स्ट पार्ट्स के अंदर देखेंगे। चलिए फर्स्ट पार्ट मैं आपके सामने शुरू करता हूं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो के अंदर मैं हर कुछ नहीं करवाने वाला हूं। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो लास्ट नाइट फाइटर जिन्होंने पूरे महीने कुछ नहीं पढ़ा उनको तो ये करना ही करना है। बाकी जिन्होंने साथ साथ किया है उनके तो बराबर ही वो कर ही नहीं पाएगा ऑब्वियसली। बट हाँ, अगर वो चाहता है कि मैं एक बार नज़र मार लूँ, और जिन्होंने डेली का किया है उनके लिए भी एक रिवीजन हो जाएगा, क्विक रिवीजन मैं यहाँ पे करवाने वाला हूँ आपको। Banking न्यूज़ देख लेते हैं। RBI launches inflation expectation survey. Inflation expectation survey में क्या है कि इंफॉर्मेशन को गैदर किया जाएगा ओवर टेलीफोन, टेलीफोन पे गैदर किया जाएगा कोरोना वायरस पेंडेमिक के दौरान। तो ये कौन सा किसके साथ मिलके किया जा रहा है, आप ये बोल सकते हैं Hansa research group Mumbai engage to conduct the survey. Hansa group research group के साथ मिलकर आरबीआई ये करने वाला है। तो आरबीआई प्लस हंसा, सामने लिख लीजिएगा इन्फ्लेशन सर्वे। यह आपके लिए नोट्स बनाने के लिए मैंने आपको तरीका बता दिया। आरबीआई और हंसा मिलके इन्फ्लेशन सर्वे करेंगे, आपको बस इतना याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है, वर्ल्ड बैंक ने अप्रूव किया है साढ़े सात सौ मिलियन रुपीस, साढ़े सात सौ million dollar to support Covid hit MSME in India. MSME के लिए वर्ल्ड बैंक ने साढ़े सात सौ मिलियन रुपए दिए हैं। अब डीप में जाने की ज़रूरत नहीं है कि किस किस के लिए कितने ट्रेंचेज में ये आएंगे, कितनी किस्तों में ये पैसे दिए जाएंगे, ठीक है। ये मैं पीडीएफ आपके साथ शेयर भी कर दूंगा टेलीग्राम के ऊपर, Oliveboard is the new black group है, वहाँ पे मैं ये हाईलाइटेड पीडीएफ शेयर कर दूंगा। यस बैंक ने लॉन्च किया इंस्टेंट लोन डिसबर्समेंट फैसिलिटी। नाम क्या है उसका? Loan called loans in seconds. Loan second के अंदर मिलेंगे तो सबको ही हाँ भरेगा भी, हाँ मिलना चाहिए, हाँ मतलब यस, यस मतलब यस बैंक, यस बैंक का प्रोडक्ट है ये। यस बैंक के एमडी सीईओ कौन है? प्रशांत कुमार।
नेक्स्ट देख लेते हैं। देखिए जो चीज़ हाईलाइट नहीं है इसका मतलब ये नहीं है कि वो इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हाँ वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट में से एक ज़रूर नहीं है। तो ये सब चीज़ें मैंने खुद हाईलाइट की है, आपके लिए की है। NABARD to provide bank refinance of 5000 crore for watershed development projects. Andaman and Nicobar के लिए नाबार्ड ने कुछ प्रोजेक्ट चलाया है, वो भी मैं आपको करवाने वाला हूँ, ठीक है। 2150 वाटर शेड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के लिए 5000 करोड़ रुपए दिए और 5000 करोड़ रुपए दिए प्राइमरी एग्रीकल्चरल क्रेडिट सोसाइटीज़ को कन्वर्ट करने के लिए, किसमें, मल्टी सर्विस सेंटर्स के अंदर। तो नाबार्ड की न्यूज़ है तो इंपॉर्टेंट है, रेलवे की न्यूज़ होती है तो इंपॉर्टेंट है, तो आपको अमाउंट पता होना चाहिए दोनों का। नेक्स्ट न्यूज़ है RBI to set up panel. RBI ने एक पैनल सेटअप किया to study QR code for contactless transaction. Contactless transaction के लिए क्यूआर कोड के लिए एक कमेटी बनाई गई, ठीक है, जिसके हेड कौन है, आईआईटी बॉम्बे के दीपक पाठक। आरबीआई की है, कमेटी है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दीपक पाठक जो प्रोफेसर हैं आईआईटी बॉम्बे के, वो हेड हैं। 6 मेंबर कमेटी है, 6 मेंबर में सुनील मेहता सीईओ हैं पीएनबी के, तो जो मेंबर में हैं, ठीक है, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, बस हाँ इंपॉर्टेंस पता चलती है कि कितनी इंपॉर्टेंट कमेटी है ये क्यूआर कोड्स के लिए आरबीआई के द्वारा बनाई गई है। RBI committee recommends multiple interoperable QR code. इसी कमेटी ने बताया है जो कि हेड की गई है डीबी पाठक दीपक जी के द्वारा, ठीक है। तो ये कमेटी दोबारा आ गई है न्यूज़ में, तो इंपॉर्टेंट और ज़्यादा हो गई है। मल्टी ऑपरेबल क्यूआर कोड के लिए इन्होंने कहा है कि मल्टी ऑपरेबल क्यूआर कोड होने चाहिए, ठीक है। डीप में मत जाइएगा, कोई ज़रूरत नहीं है आपको जाने की। नेक्स्ट है बैंक ऑफ बड़ौदा ने लॉन्च किया paperless insta click saving account. Insta click saving account किसका प्रोडक्ट है? बैंक ऑफ बड़ौदा का, आपको याद रखना है। और बैंक ऑफ बड़ौदा ने कहा है कि वो 2023 तक 100% पेपरलेस बैंक बन जाएगा, ठीक है, जो कि बहुत अच्छी बात है अगर बन जाए तो। एनपीसीआई ने रोल आउट किया auto pay feature. Auto pay feature मतलब जो आपकी मंथली रेकरिंग पेमेंट्स होती है, जैसे मोबाइल बिल हो गया, ठीक है, पोस्ट पेड बिल हो गए जितने भी हैं आपके, या कोई प्रीमियम करता है आपका एलआईसी का या किसी और insurance कंपनी का, तो वो ऑटो पे हो जाया करेगा, ऑटोमेटिकली पे हो जाएगा। तो ये एनपीसीआई ने लॉन्च कर दिया है, ठीक है, ऑटो पे फीचर। नेक्स्ट देख लेते हैं हम आईआरसीटीसी इंपॉर्टेंट है, एसबीआई इंपॉर्टेंट है, दोनों का कॉम्बिनेशन तो बहुत इंपॉर्टेंट है। आईआरसीटीसी और एसबीआई कार्ड ने लॉन्च किया co branded contactless credit card. SBI card का प्रोडक्ट है क्रेडिट कार्ड, वो आईआरसीटीसी के साथ मिलकर लॉन्च किया गया है रूपे प्लेटफॉर्म के अंदर, ठीक है। रूपे एक प्लेटफॉर्म है, ठीक है, जैसे मास्टर कार्ड वीज़ा, वैसे ही रूपे प्लेटफॉर्म है जो कि India का है।
और रुपए को कंट्रोल कौन करता है? एनपीसीआई। एसबीआई ने लॉन्च किया we care term deposit scheme. Senior citizen के लिए we care term deposit scheme है, एसबीआई ने लॉन्च किया है, ठीक है। तो इसके लिए मोर देन सिक्सटी ईयर्स एज होनी चाहिए। कितना पैसा कितना इंटरेस्ट मिलने वाला है वो इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ, एसबीआई का नोटिफिकेशन आ जाए तो ज़रूर याद कर लीजिएगा, क्योंकि इंडिविजुअल बैंक के प्रोडक्ट का इंटरेस्ट रेट आपसे कोई नहीं पूछेगा IBPS PO या RRB PO के अंदर, ठीक है। India's foreign exchange, foreign exchange reserve जो हमारे हैं वो टच कर गए 513, मतलब हाफ ट्रिलियन मार्क को क्रॉस कर दिया हमने। हाफ ट्रिलियन मार्क को जून के अंदर क्रॉस कर दिया गया। पूछा जा सकता है कितना बिलियन था, तो 513 बिलियन, ठीक है। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व का मतलब ये है कि जो India की करेंसी को छोड़ के जो भी हमारा रिजर्व है, हमारे पास अमाउंट है, वो कितना है, 513 billion. IIT Madras launches world's first online BSc degree. First online BSc degree होगी प्रोग्रामिंग एंड डाटा साइंस के अंदर, ठीक है, ऑनलाइन ही ये मिल जाएगी। नेक्स्ट है HRD minister sports minister to launch fit India talks to inspire school children. School childrens के लिए फिट इंडिया टॉक्स लॉन्च किया गया है sports minister and HRD minister के द्वारा। और जो ये टॉक है, इस टॉक के अंदर बैडमिंटन स्टार पीवी सिंधु, आपने नाम सुना होगा, सुनील छेत्री बहुत फेमस नाम है, आपने सुना होगा, इन लोगों के साथ बच्चों की बात करवाई जाएगी। AIR All India Radio begins broadcast of its first ever news magazine programme in Sanskrit. Sanskrit के अंदर संस्कृत साप्ताहिकी मतलब वीकली संस्कृत के अंदर रिपोर्ट होगी जो 20 मिनट का ड्यूरेशन होने वाला है। फर्स्ट एवर न्यूज़ मैगजीन होगी जो डेवलपमेंट्स कितनी हुई है संस्कृत के अंदर वो बताएगी। दिल्ली के एलजी जो हैं अनिल बैजल साहब, उन्होंने इनॉग्रेट किया world's largest covid centre. Covid centre Beas के अंदर, राधा स्वामी सत्संग ब्यास के अंदर ये जो बना हुआ है हॉल, उसको कहा गया है largest first of its kind, ठीक है। दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर जो हैं अनिल बैजल, उन्होंने ये इनॉग्रेट किया। दस हजार बेड का ये सरदार पटेल कोविड सेंटर इसे बोला गया है। CBSE partners with Facebook. CBSE ने फेसबुक के साथ टाई अप किया है to launch free training programme for teachers and students. The programme will cover teacher training on augmented reality, AR, आपने सुना होगा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, वैसे ही augmented reality and students training on digital safety and online wellbeing.
बस डिजिटल लिटरेसी के लिए आप याद रख सकते हैं, डिजिटल लिटरेसी के लिए लॉन्च किया गया है। Indian Railway sets up solar plant in Bina to directly power railway overhead line. Railway के लिए डायरेक्ट सोलर प्लांट से बिजली आए, ठीक है, इसलिए सोलर प्लांट लॉन्च बनाया गया है बीना के अंदर, ठीक है। लोकेटेड कहाँ पे है? मध्य प्रदेश के अंदर, मध्य प्रदेश बीना के अंदर। और एक रेवा जो प्लांट जो लगाया गया है वो भी मध्य प्रदेश के अंदर है, विंध्य रीजन के अंदर, ये याद रखिएगा। मैं भी करवाने वाला हूँ थोड़ी देर में आपको। एनएचआरसी ने एक पैनल बनाया है to study Covid impact on human right. Human right के ऊपर तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा होगा कोविड के लिए जितने भी रूल बनाए जा रहे हैं उसमें, तो इसके लिए हेड की गई है कमेटी के एस रेड्डी जी के द्वारा। PM Modi to unveil Asia's largest solar plant in Madhya Pradesh. ये देखिए आ गया है, Rewa ultra mega solar plant है जो मध्य प्रदेश के अंदर है, विंध्य रीजन के अंदर है। ये सोलर प्लांट लार्जेस्ट है एशिया का, तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। आपको लगेगा ये स्टैटिक का क्वेश्चन है, हमने तो देखा ही नहीं, पर ये स्टैटिक का नहीं, सोलर प्लांट नाम आने से चीज़ें स्टैटिक नहीं हो जाती, चीज़ें करंट की भी हो सकती हैं। तो Indian Railway to transform itself as net zero carbon emission करने के लिए शपथ ले ली है इंडियन रेलवे ने 2030 तक। वर्ल्ड बैंक टू प्रोवाइड 400 मिलियन डॉलर, साढ़े सात सौ मिलियन हमने देखा कोविड के लिए एमएसएमई को देगा, 400 मिलियन सपोर्ट करेगा rejuvenation of river Ganga. Ganga river के लिए जो मिशन चलाए जाते हैं, ठीक है, उसमें बैंक, वर्ल्ड बैंक इन्वेस्ट करने वाला है। पैसे देने का मतलब ये नहीं होता कि बस दे दिया, ये एक इंटरेस्ट के साथ वापस भी देने होते हैं। Ministry of Skill Development and Entrepreneurship launches artificial intelligence based Aseem digital portal. Aseem digital portal launch किया है Ministry of Skill Development and Entrepreneurship ने। इसका फुल फॉर्म क्या है असीम का? Atmanirbhar skilled employee employer mapping, skilled employee employer mapping. तो पूछा जा सकता है ई का मतलब क्या है, सेकंड ई का मतलब क्या है, एस का मतलब क्या है, फुल फॉर्म पता होनी चाहिए। ये किस चीज़ के लिए है? To help skilled people find sustainable livelihood opportunities उन्हें मिल पाए जो स्किल्ड हैं। Indian Railway will be largest railway in world to have 100% electrification by 2030। 2030 तक 100% इलेक्ट्रिफिकेशन वाली जो लार्जेस्ट नेटवर्क बन जाएगा। नेक्स्ट न्यूज़ है हमारे पास, नीति आयोग के अटल इनोवेशन मिशन के अंतर्गत एक ऐप लॉन्च किया गया है, मतलब एक ऐप मॉड्यूल लॉन्च किया गया है स्कूल स्टूडेंट्स के लिए। अटल एटीएल आपने सुना होगा, अटल थिंकरिंग लैब्स, ठीक है, उस इनिशिएटिव के अंतर्गत अटल इनोवेशन मिशन चलाया गया था और उसने अटल इनोवेशन मिशन ने लॉन्च किया है एक app development module. App development module मतलब बच्चों को सिखाया जाएगा कि ऐप कैसे काम करती है और उन्हें इस चीज़ के लिए भी जागरूक किया जाएगा कि एक ऐप खुद वो कैसे तैयार कर सकते हैं। तो इंडियन स्टार्टअप प्लेज्मो के साथ मिलकर ये इनिशिएटिव लिया गया है नीति आयोग के द्वारा।
Union HRD minister virtually releases Pragyata guideline on digital education. Digital education के लिए प्रज्ञाता गाइडलाइन लॉन्च की है। प्रज्ञाता में सबका फुल फॉर्म आप याद रख लीजिएगा। पी का मतलब क्या है, आर का मतलब क्या है, ए का मतलब क्या है। अंजी खाद ब्रिज जो कि जम्मू एंड कश्मीर के अंदर फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड है, first cable stayed railway bridge. First cable stayed railway bridge कहाँ पे है, नाम क्या है आपसे पूछा जा सकता है, अंजी खाद ब्रिज। तो इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। Capital of north east, north east की जो कैपिटल्स है उनको रेलवे नेटवर्क से कनेक्ट किया जाएगा 2023 तक, ये रेलवे बोर्ड ने कहा है। Manipur, Mizoram, Nagaland, Meghalaya, this work is in progress. Katra Banihal rail link project, Katra Banihal rail link project के अंतर्गत इनको कनेक्ट किया जाएगा 2022 तक, ठीक है। कैपिटल जो आसाम, त्रिपुरा और आंध्र प्रदेश की है वो ऑलरेडी कनेक्टेड है। ये बस आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए है। यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो तो इतना डीप में जाइएगा, वरना मत जाइए। India's first public electric vehicle charging plaza, Delhi के अंदर ये इनोग्रेट किया गया है, first electric vehicle charging plaza. जैसे आप पेट्रोल पंप पे जाते हैं वैसे ही इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्ज करवा सकते हैं। एचआरडी मिनिस्टर ने लॉन्च किया मनोदर्पण इनिशिएटिव। मनोदर्पण मतलब मन का दर्पण, मन का दर्पण मतलब फिजिकली के साथ साथ मेंटली जो भी हेल्थ है वो भी ठीक होनी चाहिए। तो psychological support to students for their mental health. DRDO ने इस्टेब्लिश किया कोविड नाइन्टीन testing facility at Leh. Leh Ladakh आपने नाम सुना होगा, तो डीआरडीओ ने इस्टेब्लिश किया है वहां पर कोविड नाइन्टीन टेस्टिंग सेंटर। दिहार आप बोल सकते हैं, defence institute of high altitude research. India to have 60% renewable energy by 2030। 2030 तक पावर मिनिस्टर ने कहा है कि हमारे पास 60% रिन्यूएबल एनर्जी होगी, मतलब 100 अगर हमारे पास इलेक्ट्रिसिटी है तो 60 उसमें से रिन्यूएबल एनर्जी हो। इलेक्ट्रिसिटी मतलब एनर्जी, एनर्जी का स्पेशल फॉर्म होता है electricity. Largest solar plant of navy commissioned in Kerala. Kerala के अंदर केल्ट्रॉन आप बोल सकते हैं, Kerala state electronics development corporation limited, इन्होंने एग्जीक्यूट किया है इस प्रोजेक्ट को। इंडियन नेवी का लार्जेस्ट सोलर पावर प्लांट है जो कि एजिमाला का कुन्नूर केरला के अंदर लगाया गया है। World's first electrified rail tunnel fit to run double stack container. Double stack container मतलब ये रेल है तो इसके ऊपर एक और डब्बा हो, ठीक है, तो उस स्टैक को भी वो स्टैक के अंदर आप पजल के अंदर भी क्या करते हैं, एक स्टैक के ऊपर ऐसे स्टैक लगाते हैं, वही स्टैक तो ये है, ठीक है। डबल रेलगाड़ी अगर आपके पास हो या मालगाड़ी हो तो वो यहाँ से गुजर सकती है। ये ऑपरेशनल हो जाएगा 12 मंथ्स के अंदर। फर्स्ट इलेक्ट्रीफाइड रेल टनल, ठीक है, जो कि डबल स्टैक कंटेनर्स को भी सह पाएगी।
इसका इनोग्रेशन किया गया है। और कहाँ पर? अरावली की पहाड़ियाँ आपने सुना होगा, उस, वो अरावली पर्वत से गुजरेगी ये टनल, हरियाणा के अंदर है, ठीक है। कैबिनेट ने अप्रूव किया न्यू एजुकेशन पॉलिसी। तो मैं ज़्यादा डीप में नहीं जाऊंगा इसमें क्योंकि सबको पता है, व्हाट्सएप के थ्रू कई फेक न्यूज़ भी आ रही होती है, तो द हिंदू या कुछ अच्छा न्यूज़पेपर पढ़िए, उससे चीज़ों को समझने की कोशिश कीजिए और ख़ुद समझने की कोशिश कीजिए। इतने मत आप आलसी बनिए कि कोई चीज़ आपको कोई और समझा रहा है जो आपके पास लिखी हुई भी मिल सकती है, क्योंकि जो समझा रहा है वो भी तो कहीं से पढ़ के समझा रहा होगा ना। तो खुद को काबिल बनाइए इतना, और इंपॉर्टेंट चीज़ है तो खुद भी टाइम निकालना बनता है इसके लिए। तो इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें क्या है कि इसरो के जो चीफ है के सिवान, उन्होंने सबमिट किया था ये, ठीक है, सॉरी के कस्तूरी रंगन, के कस्तूरी रंगन जो है उन्होंने ये सबमिट किया था ड्राफ्ट न्यू एजुकेशन पॉलिसी का, ठीक है। और नेशनल असेसमेंट सेंटर बनाने की बात की गई है जिसका नाम होगा परख। तो डीप में जाके पढ़ना है, पूरा पढ़ लीजिएगा। अब उन्होंने कहा है कि higher education commission of India H E C I नाम का एक सेंटर सेटअप किया जाना चाहिए, नो ए आई सी टी ई, ठीक है, या यू जी सी, ऐसी कोई चीज़ नहीं होनी चाहिए, ठीक है। इसको डिमोलिश कर दिया जाना चाहिए, मतलब इसको वेनिश कर दिया जाना चाहिए। यूएस फॉर्मली नोटिफाइज यूएन, यूएन को कह दिया यूएस ने कि हम डब्ल्यू एच ओ से विड्रॉ कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने चाइना का साथ दिया है, ऐसा यूएस का मानना है, ठीक है। अगर यूएस रियली विड्रॉ कर लेता है कंप्लीटली लास्ट स्टेप तक, क्योंकि अभी फॉर्मली नोटिफाई किया गया है, तो साढ़े चार सौ मिलियन का नुकसान होने वाला है डब्ल्यू एच ओ को, जो कि एक बहुत बड़ी फंडिंग है। यूएस ने कहा कि चाइना का साथ दिया गया और चाइना का कंट्रीब्यूशन कितना है, फोर्टी मिलियन, जो कि वन टेंथ है यूएस के कंट्रीब्यूशन का। तो बहुत बड़ा झटका लगने वाला है डब्ल्यू एच ओ को अगर ऐसा होता है तो। मालदीव और श्रीलंका ने एलिमिनेट कर दिया है मीजल्स को, रुबेला को। 2023 का टारगेट रखा था इन्होंने और पहले ही 2020 के अंदर ये ख़त्म कर लिया। ये बीमारियां हैं दोनों। डब्ल्यू एच ओ ने एक पैनल सेटअप किया to review handling of COVID nineteen pandemic. COVID nineteen pandemic के लिए एक कमेटी बनाई गई है जिसके हेड कौन है? Former New Zealand prime minister Helen Clark और Liberian president Ellen Johnson Sirleaf to head the panel. दोनों हेड बनेंगे इसके, ठीक है। डब्ल्यू एच ओ के डायरेक्टर जनरल कौन है? टी ए गेब्रेयेसस। आप इसको ऐसे याद रखिएगा, टी ए गेब्रेयेसस, पूरा याद नहीं रखना कि टेड्रोस एडोनम, ठीक है। नेक्स्ट है PM Lee Hsien Loong returns to power in Singapore. Singapore के दोबारा प्राइम मिनिस्टर कौन बन गए हैं? पीएम हसेंग लोंग।
तो कुछ Appointments होती है जो इंपॉर्टेंट होती है और आपको आनी भी चाहिए, तो उनमें से ये एक है। तुर्कमेनिस्तान को ऑब्जर्वर स्टेटस मिल गया है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहाँ है? जिनेवा, स्विट्जरलैंड के अंदर। मैंने ट्रिक के साथ आपको कहाँ पे किसका हेडक्वार्टर है वो भी करवा करवा रखा है। तो ऑब्जर्वर स्टेटस मिल गया है, याद कैसे रखेंगे? तुर्कमेनिस्तान तर्क दिख रहा है आपको, जो जिसकी तर्क में निष्ठा होती है यानी तुर्कमेनिस्तान, ठीक है, तर्क में निष्ठा होती है वो चीज़ों को ऑब्जर्व करता है। निकरागुआ, आपने नाम सुना होगा, latest country to sign International Solar Alliance ISA, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? गुरुग्राम हरियाणा के अंदर है। डायरेक्टर जनरल कौन है? उपेंद्र त्रिपाठी। एट्टी सेवन्थ कंट्री हो गई है जो इसको ज्वाइन कर लिया है जिसने इंटरनेशनल सोलर अलायंस को। Government declares entire Nagaland disturbed area for six more month. छः और महीनों के लिए डिस्टर्ब्ड एरिया मान लिया गया है नागालैंड को। ये किस सेक्शन थ्री है? A F S P A, armed force special power act. Important है, इसकी फुल फॉर्म भी आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। ईयर इंपॉर्टेंट नहीं है, हाँ ए एफ एस पी ए की फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है कि किस रूल के अंतर्गत ये स्टेटस दे दिया जाता है। तमिलनाडु ने अनाउंस किया मंथली तीन हज़ार रुपये का स्टाइपेंड फॉर लॉयर्स। जो लेटेस्ट जिन्होंने एडवोकेट बने हैं उन वो दूसरे जॉब के लिए ना कन्वर्ट कर जाएं खुद को, इसलिए उनको माइग्रेट होने से बचाने के लिए तीन हज़ार रुपये का मंथली स्टाइपेंड देने की बात की गई है तमिलनाडु गवर्नमेंट के द्वारा। कर्नाटका गवर्नमेंट ने लॉन्च किया portal to connect job seekers and employers. Job seeker और एम्प्लॉयर्स को कनेक्ट करने के लिए स्किल कनेक्ट फॉर्म किसने लॉन्च किया है? कर्नाटका ने, ठीक है। मध्य प्रदेश ने एक रेड और सॉरी ब्लू और ग्रीन कलर के डस्टबिन जो ऑलरेडी हैं उनके साथ साथ एक येलो डस्टबिन भी बनाया है जिसमें केवल कोरोना के जो वेस्ट है वो डाला जाएगा। इंदौर के अंदर ये लगाया गया है। मध्य प्रदेश ने येलो डस्टबिन लगाए हैं। ओडिशा गवर्नमेंट ने लॉन्च किया बलराम योजना। बलराम योजना है ओडिशा गवर्नमेंट की जो लैंडलेस फार्मर्स को लोन देने की बात करेगी, ठीक है। जॉइंट लायबिलिटी ग्रुप के अंदर ये लोन दिया जाएगा। जॉइंट लायबिलिटी ग्रुप मतलब पाँच छः लोगों का एक समूह जो जाके बैंक से पैसे लेता है और सबकी लायबिलिटी बनती है वो पे करने की, ठीक है। और लैंडलेस फार्मर्स को दिया जाएगा, तो मतलब जो ग्रुप बनेगा उसमें किसी के पास ज़मीन नहीं होनी चाहिए। दिल्ली गवर्नमेंट ने लॉन्च किया e portal for school children. School children के लिए लेड नाम का, लीड बोल सकते हैं आप, लीड है learning through e resources made accessible for Delhi, develop किया गया है दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा। नेक्स्ट है मध्य प्रदेश ने कैंपेन चलाया है इंतजार आपका, started in order to attract tourist. Tourist के लिए इंतजार आपका कैंपेन चलाया गया है मध्य प्रदेश के द्वारा। नेक्स्ट है सीएम उद्धव ठाकरे ने लॉन्च किया महाजॉब पोर्टल। महाजॉब पोर्टल मतलब महानाम दिख रहा है, मतलब महाराष्ट्र का है ये पोर्टल। ये किस चीज़ के लिए है? To make employment opportunities in the state.
Assam Dehing Patkai wild life sanctuary जो है आसाम की, ठीक है, उसको नेशनल पार्क स्टेटस मिलने की बात कही गई है कि डिसाइड कर लिया आसाम गवर्नमेंट ने कि देहिंग पटकाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को नेशनल पार्क के अंदर कन्वर्ट कर दिया जाएगा। तो इसको याद रखिएगा कि नया नेशनल पार्क जो शामिल हुआ है उसके चांस ज़्यादा होते हैं एग्जाम के अंदर आने के। तो ये एक स्टैटिक भी क्वेश्चन है और करंट का भी क्वेश्चन है। यूपी के चीफ मिनिस्टर ने मिशन वृक्षारोपण चलाया। हिमाचल प्रदेश फर्स्ट स्टेट है जो एलपीजी कनेक्शन जिसने हंड्रेड परसेंट घरों के अंदर पहुंचा दिया है, मतलब कोई ऐसा घर नहीं है जिसके अंदर एलपीजी कनेक्शन ना हो। राजस्थान ने लॉन्च किया campaign to ensure purity of milk and dairy products. Dairy products और मिल्क प्रोडक्ट्स जो भी हैं उनकी प्योरिटी मापने के लिए प्योर फॉर श्योर राजस्थान के द्वारा कैंपेन चलाया गया है। ओडिशा गवर्नमेंट ने इंट्रोड्यूस किया bluish to prevent land encroachment in Bhubaneswar. Bhubaneswar के अंदर अवैध खनन को रोकने के लिए ब्लूइश नाम का पोर्टल चलाया गया है, मतलब सिस्टम चलाया गया है, जिसकी फुल फॉर्म क्या है? Bhubaneswar land use intelligence system. ये एक इंटेलिजेंस सिस्टम है जो कि अवैध खनन को रोकने की बात करता है। ओडिशा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। और ओडिशा के सीएम हैं नवीन पटनायक साहब। हमीरपुर के नादौन पुलिस स्टेशन को बेस्ट पुलिस स्टेशन बताया गया है India के अंदर। नादौन हमीरपुर का है, ठीक है, हमीरपुर मतलब हिमाचल के अंदर है। छत्तीसगढ़ ने ऑर्गेनाइज किया इंडिया फर्स्ट ई लोक अदालत। कोविड नाइन्टीन की वजह से कुछ केसेस जो पहले ही निपटाए जा सकते हैं ऑनलाइन कुछ तैयारियां करके, तो उसके लिए ये चलाया गया है ई लोक अदालत। मध्य प्रदेश ने रोको टोको कैंपेन चलाया जो मास्क नहीं लगाते उनके लिए। मास्क नहीं लगाते कोविड नाइन्टीन के अंदर तो mask one of the mandatory चीज़ें हैं बोल सकते हैं आप। तेलंगाना पुलिस ने लॉन्च किया साइबर। साइबर पोर्टल है, हर नाम दिख रहा है, मतलब वीमेन चिल्ड्रन के लिए है। वीमेन के खिलाफ क्राइम रोकने के लिए साइबर नाम का पोर्टल चला गया तेलंगाना पुलिस के द्वारा। यूनियन मिनिस्टर हरसिमरत कौर बादल जो फूड इंडस्ट्री से है, इसका मतलब जोरम मूग मेगा फूड पार्क लॉन्च किया है इन्होंने। फूड पार्क लॉन्च कौन करेगा? जो फूड प्रोसेसिंग मिनिस्टर होगा। मेगा जोरम फूड पार्क है, जोरम मतलब मिजोरम दिमाग में आएगा तो मिजोरम के अंदर ये है। First of its kind Godhan Nyay Yojana. Godhan Nyay Yojana से यूपी दिमाग में मत लाइएगा, छत्तीसगढ़ है, ठीक है। तो गोधन न्याय योजना लॉन्च की गई छत्तीसगढ़ के अंदर। योगी आदित्यनाथ जी ने लॉन्च किया employment scheme for schedule caste. Schedule caste के लिए रोज नवीन रोजगार छतरी योजना चलाई गई है for all round development of schedule caste. Schedule caste के लिए नवीन रोजगार छतरी योजना यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ जी ने चलाई। हरियाणा ने क्या लॉन्च किया? ई सचिवालय पोर्टल। ई सचिवालय पोर्टल एक डिजिटल पोर्टल है जो फैसिलिटेट करेगा पीपल को, लोगों को to take online appointments for virtual meeting with CM, deputy CM, minister and heads of departments. Heads of department, deputy CM या सीएम से कोई अगर मिलना चाहता है तो वो ऑनलाइन अपना रजिस्ट्रेशन कर सकता है।
स्पोर्ट्स की न्यूज़ हम देख लेते हैं। Nitin Menon first sorry third Indian umpire to be inducted in ICC elite panel. ICC elite panel के अंदर शामिल होने वाले थर्ड इंडियन अंपायर कौन है? नितिन मेनन। इन्होंने, आपने इन्होंने इनको मैदान पे काफ़ी बार देखा होगा। रविंद्र जडेजा को बोला गया है most valuable player of twenty first twenty first century. Twenty first century का India का सबसे मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर अगर आपसे कोई पूछा जाए तो आप कहेंगे विजडन के द्वारा यह बताया गया और रविंद्र जडेजा उनका नाम है। ठीक है, रविंद्र जडेजा ऑलराउंडर है। Jaipur to get world's third largest cricket stadium. Third largest cricket stadium होगा, पिचहत्तर हजार लोग वहां पे बैठ पाएंगे, मैदान देख पाएंगे, मतलब मैच देख पाएंगे। आकाश सिक्सटी सिक्स ग्रैंड मास्टर बन गए हैं, चेस खेलते हैं आकाश जी, आकाश इनका पूरा नाम बोल सकते हैं आप। हॉकी के जो लेजेंड है अशोक कुमार, ठीक है, उन्हें मोहन बागान रत्न अवार्ड दिया जाएगा। तो कमेंट करके बताइएगा एक और कौन है जिन्हें मोहन बागान रत्न अवार्ड इस बार मिलेगा। और मंडेला प्राइज़ भी याद रखिएगा, मंडेला प्राइज़ की मैंने वीकली रिवीजन के अंदर ट्रिक करवाई थी, तो वहाँ पे आप याद रख सकते हैं कि मंडेला नेल्सन, नेल्सन मंडेला प्राइज़ किसे मिला। और जो अशोक कुमार है ये हॉकी खेलते हैं और किसके सन है? ध्यानचंद, जिन्हें हॉकी का जादूगर कहा जाता है, major Dhyanchand. Khelo India youth game को कौन होस्ट करेगा इस बार? फोर्थ टाइम जो होने वाले हैं Khelo India youth game, Haryana उसको होस्ट करने वाला है। चलिए अभी यहाँ तक मैंने आपको एग्रीमेंट से पहले पहले सब कुछ करवा दिया। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम नेक्स्ट जो भी पोर्शन है वो देखने वाले हैं। I hope video पसंद आई होगी आपको। और आधे घंटे के अंदर अंदर अगर मैं आपको वन थर्ड करवा देता हूँ BOLT, इससे बढ़िया चीज़ मुझे नहीं लगता आपके लिए कोई हो सकती है क्या। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सीरियस दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा ताकि नेक्स्ट नोटिफिकेशन आप मिस ना करें। Thank you, thank you.